चंडीगढ़ नगर निगम के नए मेयर के लिए वोटिंग जारी है। यहाँ देश में पहली बार विपक्षी दलों के इंडिया और बीजेपी के बीच सीधा मुकाबला है। इंडिया से आम आदमी पार्टी और कांग्रेस मिलकर चुनाव लड़ रही हैं। वहीं 35 पार्षदों वाले निगम में आम आदमी पार्टी और कांग्रेस के 20 पार्षद हैं, जबकि भाजपा के पास 14 पार्षद हैं। इनमें भाजपा को एक वोट सांसद किरण खेर की भी मिलती है। इनके अलावा अकाली दल का भी एक पार्षद है। वहीं निगम में मेयर के बहुमत के लिए 19 वोटों की जरूरत है। चंडीगढ़ निगम में पिछले दो साल से लगातार भाजपा का ही मेयर बनता रहा है। हालांकि इस बार आम आदमी पार्टी और कांग्रेस के एक साथ होने से भाजपा की जीत खतरे में पड़ी हुई है। इसमें सीधा सीधा मुकाबला आम आदमी पार्टी के पार्षद और इंडिया के उम्मीदवार कुलदीप टीटा और भाजपा के उम्मीदवार मनोज सोनकर के बीच में है। वहीं सीनियर डिप्टी मेयर के लिए कांग्रेस पार्षद गठबंधन के उम्मीदवार गुरप्रीत सिंह गावी और भाजपा के उम्मीदवार कुलजीत सिंह संधू के बीच में मुकाबला रहेगा। इसके अलावा डिप्टी मेयर के लिए कांग्रेस पार्षद निर्मला देवी जो गठबंधन की उम्मीदवार हैं और राजेंद्र शर्मा जो कि भाजपा के उम्मीदवार हैं, उनके बीच में मुकाबला होगा।